हाँ तो भाई लोग, आज पहला T twenty Pakistan versus New Zealand का हो चुका है। एंड हाँ मैं जानता हूँ मैंने टेस्ट सीरीज पे वीडियो नहीं बनी, क्यों बनाता मैं भाई, मुझे पता था हम जलील होने वाले हैं ऑस्ट्रेलिया में जाके, तो मैं क्यों अपना टाइम वेस्ट करूँ उसके ऊपर वीडियो बना के। खैर वो बात तो कब की गुजर गई, रात गई बात गई, बट आज हम लोग बात करने वाले हैं New Zealand वर्सेस पाकिस्तान की सीरीज के बारे में, जो भी टी ट्वेंटी सीरीज चलने वाला है उसके पहले मैच के बारे में। हालांकि मैच तो हम लोग हार गए, वो भी सैंतालीस रन से, जो कि मामूली मार्जिन नहीं होता टी ट्वेंटी के अंदर, बट हाँ मजा तो बहुत आया। स्पेशली मेरे बॉबी बॉय ने उन लोगों के मुंह पे ये कड़क वाला तमाचा मारा है जो लोग ये कहते थे बाबर ओडीआई और टेस्ट में तो ठीक है लेकिन टी ट्वेंटी में हम्म, बस बस मिल गया प्रूफ भाई। 163 के स्ट्राइक रेट से बंदा आज खेल रहा था, 50 मार के गया है बंदा। मतलब एक बंदे ने अपना स्टैंडर्ड इतना कर लिया है कि अगर वो 20-25 रन बनाते तो वो लोगों को हजम ही नहीं होते। इससे तो उम्मीदें हैं 50 बनाए, 100 बनाए, बस यही बनाए, बाकी टीम गांड मारा है। ये सिचुएशन है फिलहाल हमारे टीम की। आज हमारी पूरी टीम एक्सपोज हुई है अवे कंडीशंस के अंदर, क्योंकि हर टाइम बाबर के ऊपर ही भाई प्रेशर आता है सारा कि बाबर कैप्टन है, बाबर परफॉर्म नहीं करता। आज सबको पता चल गया। आज शाहीन का एक तो ये लॉजिक मुझे समझ नहीं आया, नंबर 6 पे आया है भाई बैटिंग करने। बहरहाल बहुत सारी गलतियां हुई बट सबके बारे में धीरे धीरे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो मैं बात करूंगा फील्डिंग की। इंतहाई थकी हुई फील्डिंग हुई, वैसे बैटिंग भी घटिया हुई, फील्डिंग भी घटिया हुई और क्या कहते हैं बॉलिंग भी घटिया हुई। हालांकि हाँ अब्बास आफरीदी की बॉलिंग मुझे काफ़ी अच्छी लगी, डेब्यू मैच था भाई का एंड भाई ने अपने डेब्यू मैच में 2 विकेटें भी ली, काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस थी, बट फील्डिंग इंतहाई एल किस्म की हुई है। डेरल मिचेल का कैच छोड़ दिया था आई थिंक, एंड विलियमसन के 2 कैचेस ड्रॉप हुए, एक हमारे इफ्ती भाई ने ड्रॉप करा एंड दूसरा ड्रॉप करा हमारे बॉबी ने। हालांकि हाँ बॉबी ने जो कैच ड्रॉप करा बाद में उसने कैच पकड़ा भी, बट भाई विलियमसन ओडीआई की इनिंग्स खेल रहा है, बाद में बंदा दे चौके छक्के मार रहा है, उसको भी पता कि ये तो भाई नालायकों की तरह बैठे मैं ही बाउंड्रीज शाउंड्रीज लगा देता हूँ। देखो बात सुनो, जो लोग ये कहते हैं ना कि विलियमसन ओडीआई की इनिंग्स खेलता है, इसके ऊपर भी मुझे अच्छा एक जो है ना सिनेरियो याद आ गया। देखो इसको कहते हैं इनिंग्स बिल्ड करना, जिनको क्रिकेट की समझ है वो इस बात को समझते हैं। इनिंग्स बिल्ड करना इसी को ही बोलते हैं। एक बंदा नॉर्मल खेल रहा होता है, मतलब 30 बॉल पे 40 रन या 40 पे 50 या बयालीस पे 50 इस हिसाब से, एंड दूसरा बंदा बाउंड्रीज मार रहा होता है, एक पार्टनरशिप करता है उसके साथ, उसके साथ मिलकर पार्टनरशिप बिल्ड करता है। जैसे आज बाबर तो भाई जमा हुआ था बेचारा, बाबर का आउट होना ही मैच का टर्निंग पॉइंट था, बाकी किसी ने कुछ करा ही नहीं। हालांकि साइम अयूब ने जो स्टार्टिंग में पावर प्ले के अंदर ओ हो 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 जो नो लुक शॉट्स मारी है ना भाई, 3 छक्के मारे भाई ने, वो कमाल के थे। हालांकि स्टार्टिंग में तो मुझे लग गया कि हाँ अब हम लोग मैच जीतेंगे, बट लेकिन देन फिर बाद में जब मैंने देखा कि 20 बॉल्स पे कुछ 48 रन चाहिए एंड विकेटें हमारी सिर्फ 3 है, मैं समझ गया ये लोग जीतने वाली शक्लें हैं नहीं। ठीक है, बाबर गया, रिजवान गया, साइम अयूब गया एंड फखर गया, अब भूल जाओ मैच को। ये चारों मेन बैट्समैन है हमारे टी ट्वेंटी के अंदर, ये गए, भूल जाओ इनको। हाँ बाबर की टी ट्वेंटी के अंदर जगह नहीं बनती, तो भाई आज की परफॉर्मेंस को अगर देखा जाए ना तो पूरी टीम की जगह नहीं बनती टी ट्वेंटी के अंदर सिवाय बाबर और साइम अयूब के। हाँ रिजवान ने थोड़ी अच्छी बैटिंग की, साइम अयूब हालांकि काफी गलत रन आउट हुआ था, ठीक है ये वही सीन हो गया कल इंडिया वर्सेस अफगानिस्तान का मैच हुआ था, उसमें भी सेम ही सीन हुआ था। rohitsharma भाई हमारे भाग रहे हैं एंड आगे से भाई शुभमन गिल भाग ही नहीं रहा है, वो बेचारा पहली बॉल पे ही रन आउट हो गया। बहरहाल मिसफील्डिंग आज के मैच में बहुत हुई है। विलियमसन ने मिचेल के साथ काफी अच्छी इनिंग्स बिल्ड की, असली परफॉर्मेंस तो दी ही है इस टकलू डेरल मिचेल ने। मुझे ये बंदा बहुत पसंद है यार, क्या क्लासी बैट्समैन है। ओडीआईज और टी ट्वेंटीज के अंदर भाई आग भगोला ही हो जाता है। और पता नहीं क्या पाकिस्तान के अगेंस्ट इसको परफॉर्म करने में अलग ही जो है ना चुल मचती है, जैसे हमारे बॉबी भाई को। बाबर, जो लोग जो सो कॉल्ड क्रिकेट फैंस है ना, जिनको क्रिकेट की नॉलेज नहीं है, तो बेटा तुम्हारी औकात याद दिलाने के लिए बता दूं कि बाबर के स्टैट्स चेक करो। बाबर की जो ज्यादातर सेंचुरीज और फिफ्टीज है ना, वो New Zealand के अगेंस्ट हैं, ठीक है। पता नहीं क्यों यार बॉबी भाई को New Zealand के अगेंस्ट स्कोर करने में अलग ही मजा आता है। एक काम करो, हमारी सारी की सारी सीरीज New Zealand के अगेंस्ट ही रख दो, बाबर उनमें सेंचुरीज बनाता रहेगा। बेचारे ने अपनी जिंदगी में गलती से दो सेंचुरीज बना दी जिम्बाब्वे के अगेंस्ट, बस जिम्बाबर जिम्बाबर। ये वही लोग होते हैं ना जिनको घर में इज्जत होती नहीं, खुद कुछ कर नहीं सकते लाइफ में, दूसरों को चढ़ाते हैं। भाई इसने भी पक्का जो है ना, ये तो भाई तुक्के से ही आया, ये तो नसीब से आया, इसको तो कुछ आता ही नहीं है, क्योंकि उनको वो दिल से जानते कि उन्हें खुद कुछ नहीं आता, बस दूसरों को ट्रोल करना आता है उन्हें। तो ये उस किस्म के लोग हैं जो बाबर को इस नाम से ट्रोल करते हैं। और उसामा मीर का भी खेलना मेरी समझ से बिल्कुल ही परे है भाई। उसामा मीर खेल क्यों रहा है, ना उसकी परफॉर्मेंस है ना कुछ। आज प्लेइंग इलेवन में था यार, मतलब मुझे हैरत हो गई यार इस बात की। उसामा मीर से चार ओवर्स करवा रहा है, वो बंदा एक ओवर में सत्रह सत्रह रन्स खा रहा है भाई, सही मायनों में मार खा रहा है, वो पिट रहा है, बट ना अभी भी ओवर्स उसी को ही देने हैं। तो अजीब सा डिसीजन था। बैटिंग करता नहीं है, बॉलिंग करता नहीं है, फील्डिंग करता नहीं है, बस भाई बैठा हुआ है टीम में। मुझे नहीं पता किस बड़े बंदे से इसका ताल्लुक है जो ये अभी तक टीम में बैठा हुआ है। हमारे बॉबी भाई की तो निकालने की खबरें आ रही थी, बस एक बुरा पैच आया उसके ऊपर। उसने अपना स्टैंडर्ड ही, मैं बोल रहा हूँ ना, इतना बुलंद कर दिया है कि टेस्ट मैच हो, टी ट्वेंटी हो या ओडीआई हो, लोगों को फिफ्टी और हंड्रेड चाहिए ही चाहिए। और स्पेशली अगर कोई बड़ा मैच हो ओडीआई के अंदर, उनको भाई बाबर से हंड्रेड चाहिए होता है। कोई बड़ा मैच हो टी ट्वेंटी के अंदर, लोग कहते हैं भाई ये बंदा जो है ना फिफ्टी मार के ही जाए। ये सीन है भाई, उस बंदे ने अपना स्टैंडर्ड ही यहाँ पे ला के रखा है। बट उसामा मीर का मेरे समझ में नहीं आता, इसके खिलाफ कोई क्यों नहीं बोलता कि भाई हाँ इसको भी टीम में क्यों रखा है, इसको भी निकालो, ना बॉलिंग अच्छी करता है ना बैटिंग अच्छी करता है, सही मायनों में कुट पड़ रही होती है। ओडीआई वर्ल्ड कप में भी इसका मुंह काला था बेचारे का, क्यों रखते हो भाई, रेस्ट दे दो, जाके परफॉर्म करो, अगर अच्छा परफॉर्म करता है उसके बाद टीम में ले आओ। बट खैर क्या कह सकते हैं पीसीबी को भाई, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड थोड़ी ना, ये है पाकिस्तान कॉमेडी बोर्ड। अगर किसी बंदे ने अच्छी बॉलिंग करी ना तो वो है मेरा बॉय अब्बास आफरीदी। पहला डेब्यू मैच था, पहले मैच में ही दो विकेटें, रन्स भी ठीक ठाक ही दिए उसने, ज्यादा रन्स भी नहीं दिए। हाँ बॉलिंग काफी अच्छी करी है उसने, बट स्टार्ट में जिस तरह की घटिया बॉलिंग की हमारे बॉलर्स ने, एंड स्पेशली शाहीन शाह अफरीदी साहब, ठीक है, जो है ना बाकियों को सबको आगे दे रहे थे कि भाई तू जा आगे तू जा। हालांकि हाँ बाद में शाहीन ने, मैं जानता हूँ, पहले ओवर में विकेट ली एंड लास्ट अपने लास्ट ओवर में, अपने चौथे ओवर के लास्ट बॉल पे भी विकेट ली। शाहीन ने बॉलिंग अच्छी करी, बट कुट सही मायनों में शाहीन ने भी आज खाई।
हारिस रऊफ ने आज डेथ ओवर में काफी अच्छी बॉलिंग कराई थी। बाय द वे जो सेकंड लास्ट ओवर था हारिस रऊफ का, उसके अंदर सिर्फ तीन रन दिए थे हारिस रऊफ ने। आमिर जमाल टेस्ट के अंदर काफी अच्छा परफॉर्म कर रहा था, but I don't know T twenties के अंदर उसको क्या हो गया, बंदे ने जो कुट खाई है ना बेचारे ने, मेरे ख्याल में कुछ पचास रन खा लिए गरीब ने भाई आज। लास्ट टाइम बंदा इंग्लैंड के अगेंस्ट खेल रहा था, टी ट्वेंटी सीरीज जो हमारी थी इंग्लैंड के अगेंस्ट, इंग्लैंड आई थी ना पाकिस्तान, सात टी ट्वेंटी मैचेस की सीरीज थी, उसमें उसने काफी अच्छी बॉलिंग कराई थी, बट यहाँ पे I don't know उसको क्या हो गया था, अवे कंडीशंस में इनको क्या हो जाता है। बाय द वे जो सबसे बड़ी हाईलाइट थी ना आज के मैच में, जो मैं पिछले बहुत टाइम से बोलता जा रहा हूं लेकिन तुम लोग मेरी बात मानते नहीं हो, सुनते नहीं हो, मैं कह रहा हूं आजम खान खेल क्यों रहा है। मेरी पुरानी वीडियोस उठा के जाके देखो भाई, मैंने एक क्यू एन ए एपिसोड तक मैं बोल दिया था, क्यू एन ए एपिसोड पता नहीं दूसरा क्यू एन ए एपिसोड था या तीसरा था, किसी ने मुझसे पूछा था कि क्या आजम खान खेल सकता है पाकिस्तान की टीम में। मैंने उसी वीडियो में सिंपल इसका आंसर दे दिया, if you want to play for Pakistan go work on your fitness. आज भी बंदा दस रन बना के आउट हुआ है भाई, पिछले आठ मैचेस मेरे ख्याल में आठ टी आठ या सात टी ट्वेंटी मैचेस खेल चुका है एंड रन्स मेरे ख्याल में कुछ अभी तक अठारह या बीस रन ही बना चुका है इतने मैचेस में। कम से कम एक मैच में तू तीस चालीस बना दे भाई, फिफ्टी की तो उम्मीद रखते ही नहीं है हम। मुझे लगा आज ये हिटिंग करेगा सही मायनों में, बट नहीं भाई, ये सिर्फ टी टेन टी ट्वेंटीज जो पी एस एल वगैरह होते हैं ना लीग्स, इन्हीं के शेयर हैं, क्योंकि इंटरनेशनल का प्रेशर ही कुछ और होता है, स्पेशली अवे कंडीशंस में। New Zealand, South Africa, Australia, England, इन जैसी टीम्स के अगेंस्ट ना इनकी जान हलक में आ जाती है भाई, मैं पहले भी बोल चुका हूं। एंड विकेट कीपर बनाया, सारा मोमेंटम ही तोड़ दिया है। रिजवान को फील्डर बनाया हुआ है, मिसफील्ड हो रहा है बंदे से भाई, वो विकेट कीपर ही ठीक है। मैं कहता हूं इससे भाई फील्डिंग कराओ, कम से कम ये भाग तो सकेगा, वेट तो लूज कर लेगा इसी बहाने। किसी शो में भी आया हुआ था, वहां पे भी कह रहा जब मुझे ये फील होगा कि मुझे वेट लूज करना है तब मैं वेट लूज करूंगा। अबे भाई तू एक स्पोर्ट्समैन है, तुझे नहीं लगता तुझे वेट लूज करना चाहिए? बट चलो खैर, अजीब मेंटेलिटी है हमारी। एक मैच से मैं जज नहीं करता, काफी टाइम बाद बंदा खेल रहा है, क्या पता अगले मैच में चल जाए, बट मुझे वैसे इससे कुछ खास उम्मीदें हैं नहीं, ठीक है, सिंपल सी बात है। ये सिर्फ बातें ही करना जानते हैं, ये लीग्स में खेलना ही जानते हैं। अच्छा मैंने बोला वाइड यॉर्कर कराएगा, मैंने इतना अच्छा बॉल मिडल किया, जाई जा रहा है, जाई जा रहा है, जाई जा रहा है। ये सिर्फ यही कर सकते हैं भाई शोज में बैठ के, इससे ज्यादा कुछ नहीं कर सकते। कोई फायदा नहीं इन जैसों को इंटरनेशनल क्रिकेट में खिलाने के लिए। पहले जाओ सीखो कि इंटरनेशनल क्रिकेट खेलते कैसे हैं, अपने फिटनेस पे ध्यान दो। सबसे पहला काम भाई तू अपने फिटनेस पे ध्यान दे, उसके बाद आ जा, उसके बाद मैं देखता हूं कौन तुझे टीम से बाहर निकालता है। खैर वो तो बाबर, साइम अयूब और रिजवान की मेहरबानी है, ठीक है। साइम अयूब ने अच्छी इनिंग्स बिल्ड करी, स्टार्टिंग में लग रहा था कि भाई हाँ ये काफी अच्छा परफॉर्म करेगा, वो तो बेचारा गलत रन आउट हो गया, ठीक है। पच्चीस पच्चीस रन इन दोनों ने बना दिए एंड पचास बाबर ने बना दिए, फिफ्टी सेवन। इनकी वजह से हम लोग कोई एक सौ अस्सी तक पहुंचे, नहीं तो हमारी औकात एक सौ अस्सी की थी नहीं। अगर ये नहीं होते ना तो यकीन मानो हमारी टीम आज सौ या एक सौ दस पे ही ऑल आउट हो जाती भाई। अबे आज क्राउड कितना प्यारा आया हुआ था यार, New Zealand में इतना प्यारा क्राउड, मतलब हाँ मैं मुझे लगा था किसी ऐसे ग्राउंड में मैच हो रहा होगा कि जहां पे हाँ लोग बैठे हुए हैं, जो है ना ग्राउंड के उस तरफ सीटें वीटें हैं नहीं, बट ना यार आज काफी अच्छा क्राउड था, स्पेशली इंडियंस आए हुए थे, क्योंकि काफी सारे इंडियंस New Zealand में हैं, ठीक है, काफ़ी इंडियंस New Zealand में रहते हैं, कुछ के घर वहीं पे हैं, कुछ को नेशनलिटी मिल चुकी है, ठीक है, कुछ वहाँ पे जॉब्स करते हैं, पाकिस्तानी भी काफ़ी ज़्यादा हैं। तेरह ओवर्स के अंदर ही मैं समझ सका था भाई ये टारगेट जो है ना 200 क्रॉस करने वाले, क्योंकि तेरह ओवर्स के अंदर ही डेढ़ सौ रन बन चुके थे। मैं समझ गया भाई अब हमारे बस की बात नहीं है, क्योंकि तेरह ओवर्स में उनके सिर्फ मेरे ख्याल में कुछ तीन ही आउट थे, ठीक है, डेढ़ सौ पे। तभी मैं समझ गया भाई ये हमारे बस की बात है ही नहीं, ठीक है ना। अब टारगेट 200 से पार जाएगा एंड मुझे नहीं लगता कि ये 200 चेस करने वाली शक्लें हैं। हालांकि यहाँ बाबर से कुछ उम्मीदें थी एंड वो उम्मीदों पे खड़ा उतरा भी। बाबर ने अपना फर्ज पूरा निभाया, बॉबी को भाई ten out of ten. But Bobby, हालांकि साइम अयूब स्टार्टिंग में अच्छा खेला, रिजवान अच्छा खेला, इनके अलावा आज किसी ने कोई ऐसी परफॉर्मेंस दी नहीं है कि हाँ बंदा बोल पाए कि हाँ यार इसने परफॉर्मेंस दी है। हालांकि फ़खर ज़मान पहले आया, उसने ये छक्का मारा लंबा सा, ठीक है, मुझे लगा कि भाई आज ये चलने वाला है, बट नहीं, वो भी जल्दी चला गया। खैर फ़खर को टू डाउन पे लाना I think एक बहुत ही गलत डिसीजन है, ठीक है। ओपनिंग पेयर मैं पहले से बोलता जा रहा हूँ भाई बाबर को वन डाउन में भेजो, बाबर को वन डाउन में भेजो, क्यों ओपनिंग करवाते हो? ओपनिंग का काफी लोग बोल रहे हैं बाबर को जी ओपनिंग से हटा दिया, भाई अच्छा किया ओपनिंग से हटाया, अब देखो बंदा फिर दोबारा से कैसे परफॉर्म करता है। जो बाबर की टी ट्वेंटी की जो टॉप नॉच परफॉर्मेंसेस थी ना, वो as a one down batsman ही थी भाई। जब से वो ओपनर आया उसने हाँ कुछ मैचेस में अच्छा परफॉर्म करा है, ठीक है भाई। बाबर बना ही वन डाउन के लिए, जितने भी जो ये ग्रेट प्लेयर्स हिस्ट्री में गए हैं ना, रिकी पॉन्टिंग वगैरह बड़े बड़े बैट्समैन, ये सब वन डाउन पे आते हैं। क्यों? क्योंकि एक विकेट गिर जाए तो उनका मेन बैट्समैन आके इनिंग्स को बिल्ड करता है। बाबर अपना वही है भाई, सिंपल सी बात है। बाबर का मुझे ठीक लगता है, बट I think फ़खर और रिजवान को ओपन कराना चाहिए था, साइम अयूब आता भाई टू डाउन पे तो ज़्यादा बेटर होता, ठीक है। बट चलो खैर जो इनको बेहतर लगे। साइम अयूब हालांकि ओपनिंग में भी काफ़ी अच्छा है, बट हाँ फ़खर पावर प्ले में काफ़ी अच्छा खेलता है। मिचेल आज सही मायनों में हमें धोने वाला था, लेकिन शाहीन आफरीदी ने आके बोला भाई तुम लोगों से नहीं हो रहा, तुम्हारा कप्तान आउट करेगा उसको, एंड भाई ने आउट कर दिया। उसके बाद एडम मिल्ने आया, उसको भाई एक बाउंसर दिया भाई ने, एंड उस बाउंसर के बाद उसने बोला जब माइला अभी तेरे को मैं बता था कि मैं क्या कर सकता, रुक तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा। वो शाहीन को जो लंबा छक्का पड़ा है ना भाई, मिल्न हमें छक्का मार रहा है। ओवरऑल काफी अच्छा मैच हुआ, मजा आया देख के, ठीक है। एक ये बस मुझे बुरा लगा कि यार सुबह ग्यारह बजे का मैच था, ठीक है, जल्दी उठना पड़ा था मुझे खास मैच की वजह से, नींद भी मेरी पूरी नहीं, अभी भी मैं वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। मैच मैंने देखा, जुम्मे की नमाज पढ़ी, मैच देखा, फिर से मैं सो गया। अभी अभी मैं नींद से उठा हूँ, अभी हो रहा है रात के साढ़े नौ बजे, अभी मैं तुम लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ, अभी इस वीडियो को एडिट करूंगा, बारह एक बजे तक अपलोड कर दूंगा। तो बस ये टाइमिंग थोड़ी सी ठीक हो जाती ना, फिर मस्त सीन रहता। हाँ सुबह पाँच बजे वाला शिफ्ट अच्छा है यार, पांच मैचेस हैं टोटल, पांच में से एक मैच तो हो गया है, ठीक है, वो था सुबह ग्यारह बजे। अब बाकी के जो दो मैचेस हैं, दो मैचेस सुबह पाँच बजे, दो मैचेस सुबह ग्यारह बजे, ठीक है। तो पाँच बजे वाली शिफ्ट फिर भी बेटर है, ठीक है। हाँ बंदा मैच देख के सोए, फिर जब मैं नींद से उठूँ दो ढाई बजे या तीन बजे, ठीक है, वीडियो सीधा सीधा वीडियो ही बना लूँ, उसी टाइम अपलोड कर लूँ रात को साढ़े आठ नौ बजे तक, ये सीन अच्छा है। बट हाँ ये सुबह जो ग्यारह बजे वाला शिफ्ट है ना, बट हाँ ये भी समझ सकते हैं कि हाँ यार वहाँ New Zealand में वो अपने हिसाब से गेम खेलते हैं, चलो ठीक है, वो अपनी टाइमिंग के मुताबिक गेम खेल रहे हैं। नेक्स्ट मैच में मुझे लगता है कि नेक्स्ट मैच पाकिस्तान जीतेगी, अगर आप लोग मुझसे पूछोगे तो मुझे लगता है अभी भी कि नेक्स्ट मैच पाकिस्तान जीत जाएगी। इंडिया वर्सेस अफगानिस्तान की भी सीरीज चल रही है भाई, इंडिया अपना पहला मैच इजीली जीत चुकी है। उनका तो मुझे पता था भाई इंडिया व्हाइट वॉश कर देगी अफगानिस्तान को, मुझे नहीं लगता कि एक भी मैच इंडिया हारेगी, ठीक है। पाकिस्तान का तो मुझे पता था, हाँ हम लोग सीरीज जीते हारे वो बात की बात है, ठीक है, बट इंडिया तो अपना सीरीज जीत जाएगी एंड वो जीते भी, ठीक है। ओवरऑल काफी अच्छा मैच हुआ उनका भी, हालांकि मैं पूरा मैच नहीं देख पाया था इंडिया वर्सेस अफगानिस्तान, बट अब से कोशिश जरूर करूं, करूंगा जो इंडिया वर्सेस अफगानिस्तान के मैचेस होंगे उनके ऊपर भी वीडियोस आएंगी। तो मेरे जो इंडियन बहन भाई देखते हैं और जो मेरे पाकिस्तानी बहन भाई देखते हैं, सब्सक्राइब जरूर करना। हमारे चैनल पर क्रिकेट के रिलेटेड रिव्यूज आते रहते हैं, ठीक है। फुटबॉल का अभी ज़्यादा सीन चल नहीं रहा तो मैं फुटबॉल के भी बनाया करूंगा वीडियोस, बट क्रिकेट से रिलेटेड वीडियोस ज़रूर आते हैं, गेमिंग वीडियोस आती हैं और भी डिफरेंट टाइप का कंटेंट आता है, तो सब्सक्राइब जरूर करना। मैं मिलूंगा next time with second ODI और सॉरी सेकंड टी ट्वेंटी इंटरनेशनल। तब तक के लिए गुड बाय।